नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। और दोस्तों आज मैं आपको जिस औषधि पौधे के बारे में बताऊंगा ना, इसको आप ध्यान से देखिएगा। इसका नाम है पुटुस। इसको पुटुस, घनेरी या राईमुनिया के नाम से जानते हैं, पहचानते हैं। और आज मैं इसके कुछ बेहतरीन उपाय बताऊंगा जो आपके लिए गुणकारी साबित होंगे। तो घनेरी का ये जो पौधा है ना, अक्सर लोग इसको विषैला मानते हैं, लेकिन विषैला नहीं है। अब कोई भी जड़ी बूटी हो या भोजन हो या पानी हो, कुछ भी हो, अगर लिमिट से ज़्यादा उसका इस्तेमाल करेंगे तो वो नुकसान देगी, लेकिन अगर लिमिट तक या लिमिट से कम मात्रा में उपयोग करेंगे तो नुकसान नहीं देगी। ऐसे ही प्रयोग है ये घनेरी का, ये पुटुस, ये राईमुनिया का। इसका उचित मात्रा में ही प्रयोग करना चाहिए तो ये आपके लिए अमृत है। अगर आप ज़्यादा मात्रा में प्रयोग कर लेंगे तो शायद इसके नुकसान हो सकते हैं। तो चलिए इसके मैं फूल बता देता हूँ, इसके फल। तो देखिए इसके फल पकने पर काले और कच्ची अवस्था में हरे होते हैं और इसके फूल पीले कलर के होते हैं। किसी किसी में बैंगनी कलर के भी फूल पाए जाते हैं, किसी किसी में सफ़ेद होते हैं। ये ऐसी तीन प्रकार की, तीन चार प्रकार की वैरायटी होती है। इसमें हाथ घुसेड़ने से इसमें खुजली उत्पन्न हो जाती है। लेकिन अगर इनके पत्तों को सरसों के तेल में पका ले और नीम के पत्तों को साथ में डाल करके तेल सिद्ध कर ले और उस तेल को अगर लगाते हैं तो इससे खुजली दूर होती है, चर्म रोग दूर होते हैं, खुजली दूर होती है। जिसके शरीर में अचानक ही खुजली चलने लगती है या अचानक ही छोटी-छोटी फुंसियाँ हो जाती हैं शरीर में, उसके लिए ये अमृत समान काम करता है। ये राईमुनिया पुटुस घनेरी बहुत ही अद्भुत और चमत्कारी। इसका एक प्रयोग मैंने आपको बता दिया, इसका दूसरा प्रयोग आप सुन लीजिए जो बहुत ही ज़्यादा लाभ करेगा आपके लिए। जी हाँ दोस्तों, आप इस औषधि के पौधे से मच्छर को मार सकते हैं जो आपको मच्छर परेशान करते हैं। कैसे मारेंगे मच्छर, मैं आपको बता देता हूँ। मान लीजिए आपके आसपास बहुत ज़्यादा मच्छर लग रहे हैं, आपको डेंगू होने का खतरा है या फिर मलेरिया होने का खतरा है, किसी प्रकार का अगर आपको खतरा है या फिर ज़्यादा मच्छर है तो वैसे ही खतरा रहेगा, तो उन मच्छरों को मार सकते हैं, चाहे वो डेंगू के मच्छर हो या फिर मलेरिया के मच्छर हो, किसी प्रकार के मच्छर हो। मच्छरों को किल करने के लिए आप राईमुनिया का आप ज़रूर प्रयोग करें। आप उसके लिए इसको जलाएं। आप जलाएंगे कैसे, जैसे मान लीजिए इसका आप धुआं देंगे या इसका कहीं छिड़काव करेंगे तो ऐसे तो नहीं होगा, लेकिन आपको मैं बता देता हूँ उसका प्रयोग करके 99% मच्छरों को मार सकते हैं और रात को चैन की नींद सो सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना हो, इसकी अगरबत्ती बनानी पड़ेगी, यानी कि धूप बत्ती बनानी पड़ेगी। उसके लिए आप करें क्या, आपको ले ले कोयला का जो लकड़ी का जो कोयला होता है जला हुआ, कोयले की लकड़ी का और लकड़ी के कोयला का आप पीस करके चूरन बना लें और साथ में साथ आप इस राईमुनिया के पत्तों को पीस ले, जो सुखा ले पहले, और तुलसी के पत्ते, राईमुनिया के पत्ते, नीम के पत्ते, इनको भी पीस कर सुखा करके पीस ले और उस जो लकड़ी का कोयला है वो चूरन उसी में इसको मिला करके और फिर थोड़ा उसमें तेल या घी डाल करके और थोड़ा पानी डाल करके उसको आप गीला गीला कर ले, बत्ती सी बना ले और सुखा ले, उस बत्ती बना ले और उसमें थोड़ा कपूर मिला करके और सुखा ले। और बस शाम को जहाँ जिस कमरे में सो रहे हैं उस कमरे में उसकी धूप जलाएं तो धुआं देगी। धुआं देने से होगा क्या, धुआं देगी, धुआं देने से आपके आसपास के मच्छर मर जाएंगे। डेंगू के मच्छर हो, चिकनगुनिया के मच्छर हो या फिर मलेरिया के मच्छर हो, मच्छर मर जाएंगे, आपकी गहरी नींद होगी और ये धुआं आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक भी नहीं होगा, लाभकारी होगा, बहुत अच्छा है। और इसका एक प्रयोग और है दांतों की सुरक्षा के लिए। जिनके दांतों में कोई समस्या है, दांतों में दर्द हो रहा है, पायरिया की समस्या है या फिर आपके मसूड़ों में कोई सूजन है, दांत हिलते हैं या दांतों में कीड़े लगे हुए हैं, तो आप इस राईमुनिया की दातुन कीजिएगा। जो इसकी टहनी है ना, हालांकि थोड़ी गंध इसकी थोड़ी तीव्र होती है और थोड़ी जो बेकार सी होती है, लेकिन इसका दातुन करने से भी बहुत लाभ होता है। इसके पौधे आप आसानी से पहचान सकते हैं, सड़कों के किनारे पर लगे होते हैं और इसमें छोटे-छोटे जो है इसमें रोए होते हैं जो आप आसानी से पहचान सकते हैं। तो राईमुनिया, घनेरी, पुटुस इसका नाम है। तो दोस्तों ये जानकारी मैंने आपको बता दी, आप इसको देखिएगा, पहचानिएगा। तो जानकारी कैसी लगी आपको, मैंने तीन जानकारी बता दी, एलर्जी के लिए यानी कि चर्म रोगों के लिए, और मच्छरों को मारने के लिए, और दांतों को स्वस्थ रखने के लिए, और पायरिया को दूर करने के लिए। तो जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दें। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, और चैनल पर अगर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।